अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, फ़ातिमा is here. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुश होंगे और अपनी लाइफ अच्छे से स्पेंड कर रहे होंगे। Welcome back to my channel and welcome back to my new video. आज बहुत ही एक शॉर्ट सी वीडियो के साथ आई हूँ, that is the pizza dough, जो कि एक बेसिक डो आप लोगों से शेयर करने जा रही हूँ विद फुल प्रूफ रेसिपी और टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ कि आपने कौन सा कंटेंट कब डालना है, कौन सा इंग्रेडिएंट्स डालना चाहिए, कौन सा ऑप्शनल है, तो सारी डिटेल में बात होगी। तो वीडियो की तरफ आने से पहले वीडियो को लाइक कर दें। If anyone is new so most welcome and please subscribe this channel. और वीडियो को लाजमी एंड तक देखना है क्योंकि मैंने इससे रिलेटेड कुछ टिप्स आप लोगों से ज़रूर शेयर करनी है ताकि आप इजीली आप डो अगर बनाएं तो आपके लिए इजी हो। तो थोड़ा सा पार्ट गुजर गया, मैंने ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिक्स किए हैं जिसमें फ़्लावर है 400 ग्राम, उसके बाद मैंने सॉल्ट हाफ़ टी स्पून डाला है और ड्राई मिल्क डाला है मैंने वन टेबल स्पून, जो कि ऑप्शनल है, अगर डालना चाहें तो डाल दें। अगर ब्रेड इम्प्रूवर है उसकी जगह ब्रेड इम्प्रूवर डाल दें या ड्राई मिल्क डाल दें। मेरे पास ब्रेड इम्प्रूवर नहीं था तो मैंने ड्राई मिल्क डाल दिया। तो उसके बाद जो है मैंने उसको सेट असाइड कर दिया। फिर एक मैंने नीम गरम मिल्क लिया है, ऑलमोस्ट 180 एम एल मिल्क लेना है, उसको थोड़ा सा नीम गुनगुना सा उसको कर लेना आपने ओवन में हल्का सा। और फिर आपने Yeast डालनी है सेवन ग्राम, ठीक है। और Yeast और उससे पहले शुगर डालनी है आपने, दानेदार चीनी, ठीक है, थर्टी ग्राम वो जाएगी। तो आपको मैं थोड़ा ट्रिक बताती हूँ कि सम टाइम पता नहीं चलता कि मिल्क कितना डालना है। तो हमारे सर ने, जो हमारे शेफ़ थे, उन्होंने बताया था कि जितना आप फ़्लावर यूज़ कर रहे हैं ना उसका हाफ़ या थोड़ा सा कम उससे जाता है मिल्क, मिल्क या वाटर, ठीक है। अगर आपके पास मिल्क नहीं है तो आप क्या करें, एवरीडे ड्राई मिल्क लेके वो पानी में मिक्स करके वो उससे आप गूंद लें, इससे भी बहुत सॉफ्ट जो है वो डो नीड होती है। तो मैंने Yeast रख दी ऑलमोस्ट फाइव मिनट के लिए डाल के। और Yeast आपने जो यूज़ करनी है ना, सेल्फ इंस्टेंट की जो Yeast है ना वो यूज़ करनी है आपने, वो बेस्ट है। और नॉर्मल ये यूज़ करते हैं, बाकी भी साशियाँ हैं लेकिन वो इतनी अच्छी नहीं रहती, वो इतनी अच्छी राइज़ नहीं होती, लेकिन सेल्फ़ वालों की जो है ना वो ज़्यादा बेस्ट रहती है, तो वो यूज़ करें। तो मैंने जो है वो नीडर नीड अटैचमेंट से मैंने इसको नीड करना है, मशीन से मैं गूंद रही हूँ, आप हाथ से भी गूंद सकते हैं, वेरी इजी। आप यही चीज़ों को मिक्स करें, बाउल के अंदर मिक्स करते जाएं और पानी डालते जाएं और या मिल्क डालते जाएं और उसको नीट करते जाएं। और एक ही दफ़ा में मिल्क ना सारा डालें, जैसे 180 एम एल मैं आपको कह रही हूँ, तो आप पहले वन थर्ड डाल दें और फिर उसको नीट करें, फिर थोड़ा सा डालें, फिर नीट करें, ठीक है। या मैंने थोड़ा सा आप लोगों के सामने देखें, मैंने मिल्क सारा नहीं डाला, हालांकि मैंने एक रेसिपी को फॉलो किया है या एक रेसिपी मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ, लेकिन मैंने सारा नहीं डाला क्योंकि सम टाइम वेदर भी बहुत इफ़ेक्ट करता है। जो फ्लावर होता है वो भी सम टाइम जो होता है वो ज़्यादा पानी ले रहा होता है या मिल्क ले रहा होता है, सम टाइम कम ले रहा होता है, टेम्परेचर का हिसाब होता है। तो इसलिए जैसे हम आ, एक नीट करते हैं, आटा गूंदते हैं तो हम सारा एक ही दफ़ा तो नहीं पानी डालते ना, थोड़ा थोड़ा कर करके पोर्शंस में फिर उसको करते हैं। तो मैंने इसको इसी तरह नीट करना स्टार्ट कर दिया, थोड़ा सा मिल्क डाल के आप लोगों के सामने ही नीट कर रही हूँ। तो अगर आप बाउल में कर रहे हैं तो आप इसी तरह थोड़ा मिल्क डालते जाएं और स्पैचुला से मिक्स करते जाएं और फिर हाथ से उसको नीट कर लें। हाथ की पाम के साथ अगर आप इसको नीट करेंगे ना तो फिर यीस्ट एक्टिव होती है। और आगे जाके मैं आपको बताती हूँ कि यीस्ट ये जैसे अब नीड हो जाएगी ना डो, तो इसका क्या पता चलेगा कि ये नीड हुई है कि नहीं। उसके दो मेथड होते हैं, मैं आपको बताती हूँ अभी। तो ये मैंने मिल्क देखे आप लोगों के सामने पोर्शंस में डाल रही हूँ, एक ही दफ़ा नहीं डाला। इसमें जो है वो ऑलमोस्ट मेरा 180 के करीब 180 190 के एमएल मेरा मिल्क चला गया था। और इसके अलावा वन एग डालना है, ठीक है, वन एग ऑप्शनल है लेकिन आप डालें, उससे बहुत अच्छी डो रहती है। तो अगर कोई नहीं डालना चाह रहा वो उतने वेट का जो है वो ऑलमोस्ट एग का जो वेट होता है वो 55 के राउंड अबाउट होता है, तो आप उतना मिल्क डाल डाल दें। अगर आप स्किप करना चाह रहे हैं उतना फिर मिल्क डाल दें आप। तो ये मैंने आप लोगों के सामने वन एग डाला है और उसको बस नीट करती जाऊंगी। बड़ा ही स्लो स्टेप के साथ आप लोगों से शेयर कर रही हूँ क्योंकि ये डो जो है वो एक बेसिक डो होती है। आप इससे बहुत सी चीज़ें रेडी कर सकते हैं। आप इससे chicken bread रेडी कर सकते हैं, आप इससे पिज़्ज़ाज़ बना सकते हैं और इसके अलावा बहुत सी चीज़ें इससे रेडी हो सकती हैं। अगर आप एक डो में एक्सपर्टीज़ आपकी आ गई हैं तो आप इसी डो को हाफ़ भी कर सकते हैं। अगर मैंने 400 ग्राम इसमें फ़्लावर लिया है तो आप 200 ग्राम रेसिपी पूरी हाफ़ कर दें। जो जो मैंने लिखा है ना उसको हाफ़ भी ट्राई बना सकते हैं, आप उसको डबल भी कर सकते हैं। तो इट्स अप टू यू, क्योंकि हमेशा छोटा पोर्शन ट्राई करना चाहिए, एक ही दफ़ा में ज़्यादा नहीं करना चाहिए अगर आप कोई रेसिपी देखते हैं तो। तो ये मैंने आप लोगों के सामने नीट करना स्टार्ट किया है ज़रा थोड़ी सी, क्योंकि मशीन जो होती है ना थोड़ा प्रेशर लेती है, लेकिन कोई ऐसा मसला नहीं है, बहुत अच्छी नीट हो जाती है मशीन से भी हाथ से भी। मैंने हाथ से भी बहुत ज़्यादा बड़ी दफ़ा नीट की है मैंने। तो इसमें मैंने जो है वो बटर भी गया है। बटर से जो डो है वो इतनी सॉफ्ट हो जाती है, इतनी बेस्ट बनती है ना, इसके जो टेक्सचर आता है ना बहुत ही अच्छा टेक्सचर आता है। सॉफ्टनेस हो गई इसकी, अंदर से जो टेक्सचर है ना बहुत ही सॉफ्ट रहता है इस डो का, अगर आप पिज़्ज़ा या कुछ भी ट्राई करते हैं इसके साथ। तो बटर फिफ्टी ग्राम गया था इसके अंदर, ठीक है। मैंने ऑयल नहीं डाला, मैंने बटर डाला है और बटर बहुत ही अच्छे तरीके से जब उसको नीट करते जाएंगे, नीट करते जाएंगे तो इसकी दो टिप्स हैं जो कि मैंने आपको कहा था, मैं आपको बताती हूँ। नंबर वन, एक तो जब ये इसको हम आ, करना शुरू करेंगे तो ये बाउल क्लियर कर देगी, तो इट्स मीन हमारी डो जो है वो डन है। जैसे आप लोगों के सामने अभी इसमें मैंने बटर डाला है तो ये अभी नीड हो रही है, नीडिंग प्रोसेस में है। तो अगर ये प्रॉपर जब नीड हो जाएगी तो ये सारा बाउल जो है वो उसको क्लियर कर देगी, मतलब कुछ भी नहीं रहेगा। बहुत अच्छी फिर इस तरह पता चल जाएगा कि नीड हो जाएगी। ये अब देखें आहिस्ता आहिस्ता मेरा जो बाउल है वो क्लियर होता जा रहा है और क्लियर होता जा रहा है, इट्स मीन कि मेरी डो डन होती जा रही है। तो ये देखें आप लोग देख रहे हैं, आई आई होप आप लोगों को समझ आ रही होगी कि सारा किस तरह जो है वो क्लियर करती जा रही है। देखिए पूरा उसने क्लीन कर दिया है। तो ये ट्रिक होती है कि आप लोगों को कैसे पता चलेगा कि हमारी नीड हुई है कि नहीं डो। और अगर आप उसमें करना चाह रहे हैं, हाथ से अगर गूंद रहे हैं, तो ये जो हाथ का जो होता है ना, ये मैं आपको थोड़ा सा पोर्शन निकाल के दिखा रही हूँ कि ये जो आ, ये देखें बिल्कुल ये नीचे बिल्कुल फ्लेक्सिबिलिटी देखें कितनी क्लियर है ये, जैसे जैसे मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, ठीक है। ये भी एक ट्रिक होती है कि आपकी जो डो है वो नीड अच्छी हो गई हुई है। तो अगर हाथ से अगर आप करें तो वो भी इसी तरह आप देख लें, आपका बाउल क्लियर हो जाए, आप जहाँ पे नीड कर रहे हैं टेबल पे, डेस्क पे, वो भी अच्छी तरह आपका नीचे चिपके ना, तो आपका आपका जो है वो डो नीड हो जाएगी। तो आपने क्या करना है, इसको बस रैप करके रखें और वन आवर के लिए इसको रेस्ट दें और जो आप बनाना चाह रहे हैं आप उसको बनाएं। और होपफुली आपको मेरा आज का कंटेंट अच्छा लगा होगा। कमेंट सेक्शन में बताइएगा और अपना ख्याल रखिएगा, खुशियों में याद रखिएगा। टिल देन अल्लाह हाफिज़।